हाँ भाई तो कैसे हो? आज बात करेंगे ऐसे ट्रैक्स की जिनसे हमने हमारे फेवरेट आर्टिस्ट को डिस्कवर किया। If you watching from Delhi and Mumbai this list is not for you you discover a rap artist first you win no fight और अगर आप दिल्ली मुंबई से नहीं हो तो हंड्रेड परसेंट ये वीडियो आपके लिए है। बस आपको एक सिंपल सा काम करना है कि अगर मेरा गेस या फिर कहीं तो मैंने जिस सॉन्ग से आर्टिस्ट को डिस्कवर किया, अगर आपका भी सेम होता है तो आप सेम सेम या फिर येस कमेंट कर देना। अगर ऐसा नहीं होता है तो comment the name of the song जिससे आपने आर्टिस्ट को डिस्कवर किया। Simple first I clear this I am from Sri Ganganagar Rajasthan, पड़ोसी ऑफ़ पंजाब। और मैं जहाँ रहता हूँ, वहाँ लोग रैप नहीं सुनते मेजोरिटी में। वहाँ पंजाबी फोक या फिर कहीं तो सिद्धू करण और धिमचिक धिमचिक वाले ट्रैक्स चलते हैं। Let's start the video तो वीडियो को शुरू करो, इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। And watch till end you know the name Karma A K Vivek. भाई का मैंने फ़र्स्ट सॉन्ग एक से तेईस सुना था और मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैंने रैप म्यूज़िक को 2016-17 में ही सुना है। हाँ हनी सिंह को बहुत पहले सुन लिया था but majority says he is not rapper Karma का एक से तेईस मुझे वर्ड टू वर्ड याद है और इसी सॉन्ग से मैंने कलमकार को डिस्कवर किया था। और ये थोड़ा सरप्राइजिंग हो सकता है कि मैंने कर्मा को krsna से पहले डिस्कवर किया और नो डाउट कर्मा के एक से तेईस को नेशनल इंट्रोवर्ट एंथम घोषित कर देना चाहिए। ट्वेल्थ के बोर्ड्स में ज्ञापन आया था, मुझे लिखना भी आता है। If you say I will post at collector office अगर इस वीडियो पर हंड्रेड लाइक्स आ जाते हैं। सॉरी थोड़ा टॉपिक से बाहर चला गया था बट it's okay बताओ ब्रोस क्या आपका भी फ़र्स्ट सॉन्ग एक से तेईस था? I know I am right comment down your answer let's go next one जैसे कि मैंने कहा कि कर्मा को मैंने पहले डिस्कवर किया था krsna से, और krsna का फ़र्स्ट सॉन्ग मैंने फ्री वर्स फ़ीस सुना था। और ये मैंने कलमकार ए के ए ए के प्रोजेक्ट्स को डिस्कवर करते वक्त सुना। फर्स्टली स्टार्टिंग के डेज़ में मैंने फ्री वर्स फ़ीस को बस एक दो बार सुना और आई ड्रॉप और मैं krsna के ट्रैप ट्रैक सुनने लगा लाइक फ़र्क नहीं पड़ता। Because उनसे मैं बहुत ज़्यादा रिलेट कर पा रहा था। फिर जैसे जैसे और सॉन्ग्स को डिस्कवर किया लाइक सजाए मौत I am ready सीधा मेक ओवर साथी खिलाफ fall off untitled and many more और 2022 के स्पॉटिफाई रैप में no doubt most streamed artist कौन है? It's krsna. और इस साल के top songs are I guess no cap blowing up OG no China and the endless list krsna भाई, आपने तबाही मचा दी इस साल। Majority people agree with me कि उनका भी फ़र्स्ट सॉन्ग डीजे वाले बाबू था बादशाह का। ये बात अलग है कि उससे पहले थोड़ा बहुत बादशाह को जानते थे बट करियर चेंजिंग और लोगों के सामने पहचान बनाने वाला ट्रैक डीजे वाले बाबू था। थोड़ा बहुत जो पहले जानते थे because उससे पहले गेटअप जवानी और प्रॉपर पटोला सुन रखे थे सबने। और मैंने प्रॉपर पटोला के सॉन्ग के तीन से चार रिमिक्स भी लिखे थे, और तब मैं सिर्फ़ नौ से दस साल का हूँ बस। यानी कि जब तक मुझे रैप का आर भी नहीं पता था, तब से मैं राइम्स एंड पोएट्री लिखना ट्राई कर रहा हूँ। No doubt getup Jawani and proper Patola are the classic hits जो हमेशा याद रहेंगे। और डीजे वाले बाबू का फ़र्स्ट वर्स भाई जहर है वो। Think and write your first song of Badshah या फिर सेम सेम इस सॉन्ग की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है because मैं खाली बैठा हुआ था और बस यूट्यूब को स्क्रॉल कर रहा था कोई बढ़िया ट्रैक के लिए। और मैंने randomly new rap song search मारा और टॉप रिज़ल्ट में सुनना ट्रैक आया। उसके पीछे भी एक रीजन है because इस सॉन्ग के डिस्क्रिप्शन में कुछ टाइम पहले डीएचएच के ऑलमोस्ट आर्टिस्ट के नाम थे और मतलब बहुत ज़्यादा टैग्स थे। अब बाली भाई ने सभी रिमूव कर दिए हैं और तुम्हें सिर्फ़ सोशल लिंक्स देखने को मिलेंगे। If you check description you know what I am saying हो सकता है कुछ लोग बाली को जानते ही नहीं हो। अगर आप नहीं जानते हो तो बाली को इसी चैनल से आपने डिस्कवर किया है। And one more time I guess right I know ये सॉन्ग नो डाउट हम लोगों ने स्कूलिंग डेज में ही सुना है और यही समझते थे और यही ट्राई करते थे कि बस तेज तेज गाने वाले रैपर होते हैं और बाकी फोक और पॉप आर्टिस्ट होते हैं और बस लिरिक्स कुछ भी हो, बस फ्लो फुल स्पीड में 120 की रफ्तार में भागना चाहिए। रफ्तार भाई के दो सॉन्ग्स ऐसे हैं जिनसे रफ्तार भाई फेमस हुए हैं, जिन्होंने रफ्तार को अलग अलग जगह अलग अलग लेवल पर फेमस किया है। फर्स्ट वन स्वैग मेरा देसी and second one is all black. Also I mention one more thing जिसके लिए आप लोगों का अजीब रिएक्शन आ सकता है। लाइक बोहीमिया को भी मैंने सुखी के साथ सॉन्ग आया था उसी से डिस्कवर किया था। लाइक बोहीमिया का फर्स्ट सॉन्ग मैंने जैगवार सुना था। ब्रो स्टार्ट बनने के लिए झूठ नहीं बोलूंगा कि मैं रैप को 2006 से सुन रहा हूँ, मेरा बर्थ ही 2004 में हुआ था। तो दो साल का बच्चा नया तो रैप सुन सकता है या सुनता भी होगा तो उसे ज्यादा समझ नहीं आएगा। You know what I am saying. बताओ ब्रोस, क्या ये गेस राइट है? स्वैग मेरा देसी आपका फर्स्ट सॉन्ग है? Comment down your answer. My favourite track from 47 भाई, ये बात अलग है कि इमोजी वाले कवर आर्ट वाले ट्रैक्स फायर हैं सभी के सब, शायद दो ही आए हैं, but most listen track from 47 भाई का बहुत तेज ही है, जिसमें 47 का वर्स थोड़ा सा और बड़ा होता तो मजा आ जाता। वैसे बहुत बढ़िया है, बादशाह का भी वर्स बहुत ज्यादा बढ़िया है। ये सॉन्ग मैंने डिस्कवर किया था टीवी से, बिकॉज एक चैनल है म्यूजिक लाइफ, लोकल चैनल है, उस पर 24 आवर्स बहुत तेज और बीकेएल चलता है बादशाह वाला। जिस दिन 47 को पहली बार डिस्कवर किया उसके बाद 47 के हर एक सॉन्ग का वेट किया है मैंने, और 47 की असली इंडिपेंडेंट ईपी के हर एक सॉन्ग को रिपीट पर बहुत ज्यादा बार सुना है। 47 is really one of the best Delhi artist in my opinion. Ikka भाई को हाफ विंडो डाउन सॉन्ग से डिस्कवर किया था मैंने। एक टाइम पर टीवी पर बहुत ज्यादा चलता था ये सॉन्ग। फिर इक्का भाई commercial artist, commercial rap artist से ऑफिशियल रैप आर्टिस्ट बन गए, मतलब सीरियस रैप करने लग गए। और आजकल भाई आधी रात में Twitter के लिए काम करते हैं, आई मीन ट्वीट्स करते हैं। Sorry for bad joke, I don't know you agree with me और नॉट, बट इक्का का rap verse in commercial songs better होता है मेजोरिटी इंडियन रैपर्स से। लाइक खत तेरे ते गद्दार सुनना एक बार, you agree with me what I am saying. Karan Aujla का फर्स्ट सॉन्ग मैंने और आप लोगों ने डोंट वरी सुना है, इसमें तो मैं 80-90% श्योर हूँ कि मैं राइट हूँ। और इसके बाद कौन कौन से सॉन्ग सुने वो you know. पैराडॉक्स भाई अभी आए हैं इंडस्ट्री में, पर भाई का फर्स्ट सॉन्ग मैंने घटोत्कच सुना था और पहले वो मेरा आउटरो ट्रैक भी था। और आप लोगों ने या majority track no doubt FOMO, Ghatotkacha या शीशा होगा सभी लोगों का। मेरे ओपिनियन में सबसे टफ कि इस आर्टिस्ट का वो सॉन्ग नहीं बता सकते कि कौन से सॉन्ग से लोगों ने इनको डिस्कवर किया होगा, वो है यो यो हनी सिंह, बिकॉज पाजी को हम लोग बहुत पहले से सुन रहे हैं। You get my point. चलो एक चैलेंज करते हैं कि कमेंट्स में बताओ मेजोरिटी ऑडियंस ने हनी सिंह का कौन सा सॉन्ग सबसे पहले सुना होगा, डिस्कवर किया होगा। कमेंट डाउन योर आंसर। तो बस यार आज के लिए बस नहीं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। I hope you enjoy this video और आप लोगों ने एंड तक इस वीडियो को देखा होगा। And follow me in Instagram and Twitter for more updates. Peace out.